नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए JTET परीक्षा 2024 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के और उसकी तैयारी को लेकर के। तो आप यदि JTET में एक से पाँच के शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं और उसमें परचम लहराना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दिए हुए सारे प्रश्नों को एक बार हल कर लेना होगा। तो आपको हम बताते चले, यदि JTET में आप 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर J C E R T text book के सारे नोट्स और पीडीएफ को देखना कभी भी नहीं भूलेंगे। अभी आपका एडमिशन यहाँ पे चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में सौ कैंडिडेट का एडमिशन होगा। उसके बाद जो है यहाँ राशि एक हज़ार रुपये कर दी जाएगी। तो आप अभी अभी ऑफर में जुड़े, यहाँ पर सारे सब्जेक्ट की तैयारी शुरू कर दी गई है। आप सभी अगर 101% स्कोर करना चाहते हैं तो आपके लिए यह सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। हैंड रिटन नोट्स जो कि आपको यहाँ पर सारे राज्यों में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा हुई है उसके हल प्रश्न पत्र के साथ साथ यहाँ पर जे सी आर टी जो जैक की किताब है उसके मॉडल पर आधारित सारे प्रश्नों का हल करवाया जा रहा है। तो आप सभी यहाँ से जुड़ करके सारे नोट्स और पीडीएफ एक बार देखिए। आपको बता देते हैं, यदि आपको जब भी वीडियो मिले, कभी भी मिले, तो आप यदि क्लास नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर पाए हैं, तो अंतिम समय भी बचा हुआ रहेगा। तो आप यहाँ से दस दिन का, पाँच दिन का समय बहुत ही काफ़ी है, क्योंकि J C R T text book से जो बने हुए नोट्स होते हैं उसमें प्रश्नों की संख्या देखिए बहुत ही कम है और उससे भिड़ने की संख्या बहुत ज़्यादा है। अभी तक आप 2013 या 2016 किसी भी JTET को देखिएगा तो सब प्रश्न किताब से थे, लेकिन लोग किताब से पढ़ते नहीं है, सिर्फ बाजारू किताब को देखते हैं। बाजारू किताब से देखिए आपका कुछ भी होने जाने वाला नहीं है और बाहर का जो टेक्स्ट बुक है उससे भी कुछ नहीं होगा। सिर्फ जे सी आर टी का नोट्स यहाँ पर मिल रहा है, आप इसको खरीद करके एक बार परीक्षा में जाने से पहले अवश्य पढ़ लीजिएगा। सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
से आप क्या समझते हैं, कुलक क्या था? ठीक है, कुलक से आप क्या समझते हैं, ये कुलक नाम आया हुआ है तो आपको लगेगा कि कहाँ से प्रश्न आया है। कुलक से क्या समझते हैं? सेना की अच्छी हालत, किसान की अच्छी हालत, राजा की अच्छी हालत या रानी की अच्छी हालत। ठीक है, तो देखिए कुलक जो है यहाँ किसान से संबंधित था और यदि किसान की हालत अच्छी होती थी तो उसको हम लोग कुलक के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो कुलक, कुलक ये क से बना है और किसान ये भी क से बना है, तो कुलक माने किसान की अच्छी हालत से संबंधित है यह। ठीक है, अगला है 1917 ईस्वी में जारशाही के पतन की घटना को क्या कहते हैं? देखिए 1917 ईस्वी में जो वहाँ का शासक का क्या कहा जाता था, जार, और जार का वहाँ से क्या होने लगा, पतन होने लगा, वहाँ से विलुप्त होने लगा। तो इस घटना को क्या कहते हैं, जहाँ से जार जब हटने लगा था उस घटना को क्या कहते हैं? फरवरी क्रांति, खूनी रविवार, अक्टूबर क्रांति या मार्च क्रांति। ठीक है, तो देखिए ये जो जारशाही का पतन हो रहा था वो आपका अक्टूबर में हुआ था। ठीक है, इसलिए इसको जो है यहाँ पर क्या कहा जाता है, अक्टूबर क्रांति के नाम से जाना जाता है। ठीक है, जारशाही के पतन, जार का हटना अक्टूबर क्रांति से संबंधित है, ये क्रांति पूछा गया था। ठीक है, अगला देखिएगा, जार किस देश का शासक था? जार किसको, किस देश के शासक को जार कहा जाता था? ये प्रश्न एम वी वी आई है और ये प्रश्न आया भी हुआ है। ठीक है, जार किस देश का शासक था? अमेरिका का, रूस का, चीन का या जापान का? तो रूस के शासक को क्या कहते हैं हम लोग, जार कहते थे। रूस के शासक को जार कहते थे, यानी जार किससे जुड़ा हुआ है, रूस से जुड़ा हुआ है।
सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक की रचना किसने की? सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक की रचना किसने की? प्रश्न बहुत ही एमवीवीआई। और यहाँ पर देखिएगा जो वर्ल्ड हिस्ट्री है इससे बहुत सारे यहाँ पर नारे या स्लोगन दिए गए हैं, वो आते हैं और पुस्तक के नाम आते हैं। तो सामाजिक उपबंध एक पुस्तक है, इसकी रचना किसने की? पूछा हुआ प्रश्न है, रूसो, दिदरो, वाल्टियर या वाल्टरमैन, ठीक है, टॉम्स पेन, किसने किया? तो सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? रूसो ने किए थे, ठीक है। सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक की रचना रूसो। सेंट पीटर्सबर्ग का नाम क्या पड़ा था? देखिए सेंट पीटर्सबर्ग था, उसका नाम बदल के क्या रख दिया गया था, ये आपका पहला क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। सेंट पीटर्सबर्ग का नाम बदल के क्या रखा गया? पेरिस, पेत्रोग्राद, पोलैंड या कोई नहीं। तो सेंट पीटर्सबर्ग का नया नाम यहाँ पर दे दिया गया था और वो क्या था? पेत्रोग्राद बन गया था। क्या बन गया था? पेत्रोग्राद। याद रखिएगा, पीटर्सबर्ग पेत्रोग्राद में चेंज हो गया था। रूसी बोल्शेविक पार्टी का नेता कौन था? एक पार्टी बनी थी रूस में बोल्शेविक पार्टी, और उस बोल्शेविक पार्टी का नेता कौन था? लेनिन, मार्क्स, मैक्सिम गोर्की या कोई नहीं, ठीक है। तो मार्क्स बोल्शेविक पार्टी जो था उसका नेता जो था रूस का, वो आपका लेनिन था। कौन था? लेनिन ही था। अक्टूबर क्रांति के आरंभ होने के समय रूस का प्रधानमंत्री कौन था? जब अक्टूबर क्रांति हो रही थी रूस में, जारशाही के पतन की घटना हो रही थी, उस समय रूस का प्रधानमंत्री कौन था आपसे पूछा गया है। लेनिन है, केरेंस्की है, पुतिन है या कोई नहीं। तो देखिए जार का जब पतन हो रहा था उसको जो अक्टूबर क्रांति कहते हैं, उस समय के प्रधानमंत्री जो थे वो आपको केरेंस्की थे। उस समय प्रधानमंत्री कौन थे वहाँ का, रूस का? तो केरेंस्की थे, ठीक है। केरेंस्की को याद रखिएगा। लेनिन के बाद रूसी कम्युनिस्ट पार्टी का नेतृत्व किसने किया? लेनिन, यहाँ पर जारशाही का पतन हुआ, उसके बाद लेनिन हटा और रूसी कम्युनिस्ट अब पार्टी का जो नेतृत्व कर रहे थे वो कौन कर रहे थे? लेनिन, गोर्बाचोव, स्टालिन या सोलोको, कौन कर रहे थे? ठीक है, तो लेनिन के बाद रूसी कम्युनिस्ट पार्टी का जो नेतृत्व कर रहे थे वो थे स्टालिन। दो नाम एकदम याद रखिएगा, लेनिन का और स्टालिन का, ठीक है। ये दो गो इसमें धमाल मचाते हैं, लेनिन और स्टालिन। बहुत बार ये प्रश्न लेनिन से और स्टालिन से जुड़ा हुआ रहेगा, ठीक है। तो लेनिन और स्टालिन को याद रखिएगा। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? देखिए यही प्रश्न आपका पूछा गया था, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ। ये बहुत ही एमवीवीआई प्रश्न है और लोगों को लग रहा है कहाँ से प्रश्न आ रहे हैं, सब प्रश्न जेसीईआरटी से छप रहे हैं, कहीं से नहीं आ रहे हैं। आप लोग एकदम आश्वस्त होकर जेसीईआरटी को पढ़ लीजिए। ऐसे तो ट्वेल्थ तक पढ़ लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा, लेकिन टेंथ तक भी पढ़िएगा तो आपको देखिए सिक्सटी परसेंट आने से कोई नहीं रोक सकता है। सिर्फ ध्यान से पढ़ लीजिएगा, इसके अलावे भी पढ़ लीजिएगा, जेसीईआरटी किताब को पढ़ लीजिएगा। नहीं पढ़ पा रहे हैं, नोट्स बना हुआ है, तीन सौ रुपये में आप जुड़ करके यहाँ से पूरा कंप्लीट तैयारी कर लीजिएगा। तो जल्दी जल्दी जुड़िए, अभी भी समय बहुत है आपके पास, दस दिन में यहाँ पर आप धमाल मचा दीजिएगा, ठीक है। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? उन्नीस सौ अस्सी।
उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे या यहाँ पर दिया हुआ 2004। तो सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। कभी डेट पूछ दे तो आप याद रखिएगा 26 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ था। ठीक है, एकदम एम वी वी आई है सोवियत संघ, बहुत बार आया हुआ है प्रश्न ये आपका। साम्यवादी समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? साम्यवादी या समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? लेनिन, नेपोलियन, कार्ल मार्क्स या हिटलर। साम्यवादी या समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? तो देखिए साम्यवादी या समाजवादी विचारधारा का जो प्रवर्तक था वो यहाँ पर थे आपके कार्ल मार्क्स। ठीक है, समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? कार्ल मार्क्स जो थे वो समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक थे। ड्यूमा किस देश की संसद का नाम है? ब्रिटेन, जापान, चीन या रूस। ठीक है, ड्यूमा किस देश की संसद का नाम है? ये प्रश्न भी पूछा गया था आपके जेएसएससी में। ठीक है, और जैक में भी पूछा गया था, लोगों ने बहुत ही गलत किया था। ब्रिटेन, चीन, जापान या आपका दिया है रूस। तो देखिए ड्यूमा जो है रूस की संसद का नाम है। ड्यूमा किससे संबंधित है? तो यह रूस की संसद है। ठीक है, रूस की संसद है। याद रखिएगा सभी देशों की संसद का अलग-अलग नाम है और भारत में इसे ऑलरेडी संसद ही कहा जाता है। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? देखिए प्रश्न आया था कि नहीं आया था? आया था ना, देख लीजिए। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? Karl Marx, Montesquieu, Robert Owen या जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। ठीक है, तो समाजवाद शब्द का सर्व-, सर्वप्रथम प्रयोग जो है रॉबर्ट ओवेन ने किया था। रॉबर्ट ओवेन में देखिए आया हुआ प्रश्न भिड़ने लगा है, और ये कहाँ से हम पढ़ा रहे हैं आपको? क्लास नाइन्थ का वर्ल्ड हिस्ट्री ही पढ़ा रहे हैं। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में रूस में किसने सामूहिकरण कार्यक्रम शुरू किया? सामूहिकीकरण कार्यक्रम का शुरुआत किसने किया था? लेनिन, स्टालिन, कार्ल मार्क्स या ड्यूमा। तो देखिए वह स्टालिन ही था जो लेनिन के बाद यहाँ पर जो है सामूहिकरण का कार्यक्रम को शुरू किया था। रूस में कोल खोज क्या था? रूस में एक कोल खोज कार्यक्रम था। यह कोल खोज क्या चीज से जुड़ा हुआ था? ये कोल खोज भी आया हुआ प्रश्न था, लोगों को लगा कि ये कहाँ हम पहुंच गए, प्रश्न कहीं मिला ही नहीं। ठीक है, तो ये कोल खोज क्या था? सामंत, सामूहिक खेती, सामूहिक प्रार्थना या विद्रोह। ठीक है, तो रूस में जो यहाँ पर कोल खोज था वो एक सामूहिक खेती था। क्या था? सामूहिक खेती की खोज की गई थी, जिसको कोल खोज के नाम से जाना गया था। लुई ब्लॉक कौन थे? लुई ब्लॉक कौन थे? एक वैज्ञानिक, एक राष्ट्रवादी, एक उद्योगपति या कोई नहीं। तो ये लुई ब्लॉक जो थे एक राष्ट्रवादी नेता थे। क्या थे? राष्ट्रवादी नेता थे। किसके नेतृत्व में मजदूरों का जुलूस, जुलूस जो है विंटर पैलेस पहुंचा था? ये भी प्रश्न पूछा था। किसके नेतृत्व में मजदूरों का जुलूस जो है विंटर पैलेस पहुंचा था? फादर टेटे, रॉबर्ट ओवेन, पादरी गोपेन या कोई नहीं? इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए वो जो यहाँ मजदूरों का नेतृत्व कर रहे थे वो पादरी गोपेन थे, जिसके नेतृत्व में मजदूरों का जुलूस जो था विंटर पैलेस पहुंचा था। प्रश्न पूछे हुए हैं। कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? रूस का, फ्रांस का, जर्मनी का या इंग्लैंड का? ठीक है, कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? पूछे गए प्रश्न में से एक है, तो यह इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी का निवासी था। कार्ल मार्क्स कहाँ का था? जर्मनी का निवासी था। दास कैपिटल नामक पुस्तक की रचना किसने की? दास कैपिटल नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? एक हजार एक बारी प्रश्न पूछा गया है, आपके भी एग्जाम में हो सके तो आ जाए। ठीक है, दास कैपिटल नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? कार्ल मार्क्स, मॉन्टेस्क्यू, वाल्टेयर या अलेक्जेंडर द्वितीय। ठीक है, तो दास कैपिटल नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? कार्ल मार्क्स थे। दास कैपिटल जो पुस्तक लिखी गई थी उसके लेखक जो थे वो कार्ल मार्क्स थे। एकदम आया हुआ प्रश्न है। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया? वर्ल्ड हिस्ट्री में देखिए यहाँ पर नारा जरूर पूछ दिया जाता है। तो दुनिया के मजदूरों एक हो, इसका नारा किसने दिया? मॉन्टेस्क्यू ने दिया, कार्ल मार्क्स ने दिया, वाल्टेयर ने दिया या यहाँ पर जार निकोलस द्वितीय ने दिया। ठीक है, तो दुनिया के मजदूरों एक हो, इसका नारा कार्ल मार्क्स ने दिया था। ठीक है, किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने दिया था। पेट्रोग्राद क्रांति को किस नाम से जाना जाता है? पेट्रोग्राद जो नाम बदल के रख दिया गया था आपको पेट्रोग्राद। ठीक है, तो यहाँ पर पेट्रोग्राद जो नाम बदला उसको किस क्रांति के नाम से जाना जाता है? फरवरी क्रांति, अक्टूबर क्रांति, मार्च क्रांति या अगस्त क्रांति। तो वो जो क्रांति थी पेट्रोग्राद की, फरवरी क्रांति के नाम से जाना जाता है। तीन क्रांति याद रखिएगा, अक्टूबर क्रांति, फरवरी क्रांति, खूनी रविवार। यहाँ से प्रश्न आ रहे हैं। रूस के संपन्न किसान को क्या कहा जाता था? रूस में जो संपन्न किसान थे उसको क्या कहा जाता था? यही प्रश्न पूछ दिया गया था। कुलीन वर्ग, कुलक वर्ग, पात्री वर्ग या कोई नहीं, एकदम प्रश्न हल्के थे। तो रूस के संपन्न किसान को जो है कुलक वर्ग के नाम से जाना जाता है। प्रश्न अगर पूछा जाएगा तो सबको फ्यूज हो रहे हैं। कर है बहुत भारी है लेकिन बहुत हल्के प्रश्न है, बस आप जेसीईआरटी देख के जाइए। 1917 से पूर्व रूस पर किसका शासन था? 1917 से पूर्व रूस पर किसका शासन था? जार निकोलस एक, जार निकोलस दो, जार निकोलस तृतीय, जार निकोलस चार, किसका शासन था? ठीक है, तो 1917 से पूर्व जो रूस पर शासन था वो जार निकोलस द्वितीय का था। ठीक है, जार निकोलस द्वितीय का था। रूसी संसद का क्या नाम था? आपसे पूछा है रूसी संसद का क्या नाम था, एग्जाम में आया हुआ था। संसद भवन, कांग्रेस, पार्लियामेंट या ड्यूमा। ठीक है, तो आ, क्या नाम था? तो रूसी संसद का जो नाम था वो था आपका ड्यूमा। इसके पहले भी प्रश्न आया था लेकिन चेंज किया हुआ है। ठीक है, उसका नाम था ड्यूमा।
खूनी रविवार के नाम से किस तिथि को जाना जाता है? खूनी रविवार उस तिथि कौन सी है? एक जनवरी 1905, 9 जनवरी 1905, 15 जनवरी 1905 या 22 जनवरी 1905, ठीक है। तो जो खूनी रविवार हुआ था वह 22 जनवरी 1905 को हुआ था और इससे रिलेटेड आपको बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स हम नीचे आपको कवर अप करवा देंगे, उसको देख लीजिएगा। रूस में जार का अर्थ क्या होता है? का बर्तन, पानी रखने की मिट्टी का पात्र, रूस का सामंत या रूस का सम्राट। रूस में जार किसको कहा जाता है ये पूछा गया है। तो रूस का सम्राट या रूस के राजा को क्या कहा जाता था? जार कहा जाता था, ठीक है। ये प्रश्न आए हुए हैं, जार का क्या मतलब है, ठीक है। तो जार का मतलब रूस का राजा, रूस का सम्राट को कहा जाता है। इसका राइट आंसर डी होगा। अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? जो अप्रैल थीसिस थी, लेनिन ने, ट्रॉट्स्की ने, क्रेंस्की ने, स्टालिन ने, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको तैयार किया था वो लेनिन था और 16 अप्रैल 1917 को तैयार किया गया था। और यह ये क्या थी? तो 10 निर्देशों की एक श्रृंखला थी जिसको अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया? प्रश्न अभी आया हुआ था एग्जाम में, ठीक है। ये देखिए, एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा कहाँ मिल रहा है? क्लास नाइन में चैप्टर टू में मिला है ना, आया हुआ प्रश्न है, देख लीजिए, सब सबूत के साथ आपको हम दिखा रहे हैं। अब सब किताब में आपका है लियो टॉल्स्टॉय, लेनिन, जार निकोलस द्वितीय या रॉबर्ट ओवेन, ठीक है। तो एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको जार निकोलस द्वितीय ने दिया था, जार निकोलस द्वितीय ने दिया था। ये वन्य सेवा की स्थापना कब हुई, ये भी प्रश्न पूछे गए थे। भारतीय वन्य सेवा की स्थापना कब हुआ? अठारह सौ चौंसठ, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ इकसठ या कोई नहीं, ठीक है। तो अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में भारतीय वन्य सेवा की स्थापना हुई थी, ठीक है, अठारह सौ चौंसठ में हुई थी। इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कब स्थापित किया गया? देखिए ये एकदम याद रखिएगा, इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका नाम, ठीक है, एकदम कंफर्म रखिएगा। यहाँ से आपका एक प्रश्न छपता है, इसमें रिसर्च कब स्थापित किया गया, कहाँ पर स्थापित किया गया, किस राज्य में है, ये सारा प्रश्न आपको पूछा जाता है, ठीक है। तो इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कब स्थापित किया गया पूछा जाएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर 1906 ईस्वी। कब स्थापित किया गया? 1906 ईस्वी में। कभी-कभी ये भी पूछा जाएगा कि किस राज्य में है, ठीक है, किस राज्य के किस जिले में है, तो यह राज्य किस में पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश से कट के ये उत्तराखंड में पड़ता है। यानी इंपीरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई 1906 ईस्वी में, और किस राज्य में यह है? तो उत्तराखंड राज्य में है। और उत्तराखंड राज्य के किस जिले में है? तो देहरादून में है। यहाँ से तीन प्रश्न बना, आपसे पूछेगा इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कब हुई? 1906 ईस्वी। इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में है। इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट किस स्थान पर है? तो देहरादून में है, ठीक है। ये तीनों प्रश्न आते हैं, आपको तीनों प्रश्न को हम यहाँ पर कवर अप करवा दिए हैं। भारत का प्रथम वन महानिदेशक कौन थे? ये भी प्रश्न पूछा गया था आपका जेएसएससी में। भारत का प्रथम वन महानिदेशक कौन थे? Lord Dalhousie, Lord Macaulay, Dietrich Brandis या कोई नहीं, ठीक है। तो भारत के प्रथम वन महानिदेशक जो थे वो आपके डायट्रिच ब्रैंडिस थे। कौन थे? डायट्रिच ब्रैंडिस को भारत का प्रथम वन महानिदेशक बनाया गया था। बस्तर कहाँ है? बस्तर कहाँ है ये वन के अंतर्गत पूछा जाता है। मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या छत्तीसगढ़। पहले यह मध्य प्रदेश से ही सटा था, लेकिन अलग होने के बाद यह छत्तीसगढ़ में आ गया है। यानी बस्तर कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में आपका है। एक मील लंबी रेल लाइन बिछाने में कितनी स्लीपरों की आवश्यकता पड़ती थी? देखिए वन्य जीव उपनिवेशवाद के अंतर्गत यहाँ पर रेल से भी प्रश्न है आपके, ठीक है, रेल से भी प्रश्न है। एक मील लंबी रेल लाइन बिछाने में कितनी स्लीपरों की आवश्यकता पड़ती थी? 1760 से 2000 स्लीपर, 1000 से 1500 स्लीपर, 1500 से 1550 स्लीपर या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर है 1760 से 2000 स्लीपर। इसको भी यहाँ लगभग में लेके चलिएगा, क्या कीजिएगा, लगभग में, यानी 1760 से 2000 स्लीपर लगभग लगता था, यही चीज़ है, ठीक है। अगला है, जंगल एवं जमीन को साफ कर स्थान बदलकर की जाने वाली खेती को क्या कहते हैं? जंगल एवं जमीन को साफ कर एक स्थान को बदल बदल कर की जाने वाली खेती को क्या कहा जाता है, ठीक है। बहुत से लोग ऐसे भी पहले थे जो कि आपको उपनिवेश उपनिवेशवाद के समय वो क्या करते थे, वन की सफाई करते थे और वहाँ पर एक या दो साल खेती करते थे, फिर वे दूसरे जगह चले जाते थे, फिर वहाँ भी इसी तरह से सफाई करते खेती करते थे। इस तरह से घूम घूम कर खेती करते हैं। तो देखिए घूम घूम कर घूम घूम के और झूम झूम के खेती करते थे। कैसे करते थे? घूम घूम के और झूम झूम के। तो घूम घूम के खेती करते हैं तो उसको घुमंतु खेती, और झूम झूम के करते हैं तो उसको झूम की खेती, यानी जो स्थान बदल कर घूम घूम के झूम झूम के करते हैं उसको झूम की खेती या घुमंतु खेती कहा जाता है। सीधी पंक्ति में एक ही तरह के पेड़ लगाकर इस क्षेत्र को क्या नाम दिया गया? जैसे आप देखते होंगे सीधी पंक्ति इस तरह से, इस तरह से एक पंक्ति में आप पेड़ लगे हुए मिलते हैं, पेड़ लगे हुए मिलते हैं, तो आप कहते हैं कि ये आम बगान है। अगर आम का पेड़ लगा हुआ एक लाइन से इस तरह से तो कहते हैं ये आम बगान है। अगर लीची का है तो लीची बगान है, तो इसको बगान कहते हैं। क्या कहते हैं? बगान। यानी राइट आंसर इसका बी है। क्या है? राइट आंसर बी है। किस अंग्रेज अफसर ने 400 बाघों को मारा था? वह कौन सा अंग्रेज अफसर था? देखिए ये प्रश्न पूछ दिया गया था, आदमी को लगा कहाँ से प्रश्न, सब जेसीईआरटी, सब एकदम बह रहा है जेसीईआरटी में, एकदम समझिए। किस अंग्रेज अफसर ने 400 बाघों को मारा? George Yule, Jim Corbett, Lord Reading या ब्रैंडिस, ठीक है। तो किस अंग्रेज अफसर ने 400 बाघों को मारा? तो वो आपका था देखिए जॉर्ज यूल। कौन थे? George Yule. सन 1600 में भारत की भूमि का कितना भाग कृषि अधीन था? छठा भाग, पांचवा भाग, चौथा भाग या तीसरा भाग? यानी ये 1600 ईस्वी में बोला जा रहा है कितना भाग जो भूमि के अधीन था, तो वो आपका था देखिए छठा भाग। कितना था? छठा भाग जो था आपका कृषि के अधीन था, ठीक है। स्लीपर कहाँ लगते हैं? बस में, वायुयान में, रेल की पटरी पर, रेल के इंजन में। जो स्लीपर होते थे वो पहले कहाँ लगते थे आपको बताना। देखिए अभी जो आप रेलवे लाइन देख रहे हैं तो उसमें क्या है, तो उसमें जो है आपका यहाँ पर ढाला हुआ कंक्रीट का लगा हुआ है रेलवे पटरी के नीचे, जिस पर रेलवे लाइन तो उसके नीचे, लेकिन उसके पहले क्या लगे हुए रहते थे? नीचे लकड़ी का स्लीपर लगे हुए रहते थे, ठीक है। तो स्लीपर कहाँ लगते हैं? बस में, वायुयान में, रेल की पटरी पर, रेल के इंजन में। बस में नहीं लगते हैं, वायुयान में भी नहीं लगते हैं और रेल के इंजन में भी नहीं रहता। ये रेल के पटरी जिस पर रेल रखी होती है, जिस पर ट्रेन चलती है, वो पटरी के नीचे जो है ये स्लीपर लगे हुए रहते थे, ठीक है। तो रेल के पटरी पर। वनों के लुप्त होने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रदूषण, वन विनाश, वनोत्पाद या वानिकी, ठीक है। तो देखिए जब वन लुप्त होंगे, वन लुप्त होंगे, वन की समाप्ति होगी तो वहाँ पर क्या होगा? वन प्रदूषण होगा। और इस प्रक्रिया को जो वन का लुप्त होने या वन को खराब करने के लिए कहेंगे तो इसका नाम हो जाएगा देखिए वन का विनाश। क्या हो जाएगा? वन का विनाश, यानी इसका नाम देंगे हम लोग वन विनाश। क्या कहेंगे? वन विनाश कहेंगे, ठीक है। चलिए,
राजधानी है दिल्ली, नई दिल्ली, पटना या रांची, ठीक है। ये प्रश्न यूपी टेट में पांच बार आया है। अब कहिएगा इतना हल्का प्रश्न आता है, आता है, आता है तब तो आपको बता रहे हैं ना। सीजी टेट भी एक बार आया है, तो आपको देखिए लग रहा होगा कि बहुत हल्का प्रश्न है। तो आपको देखिए हल्का और भारी दोनों का कॉम्बिनेशन ही एग्जाम होता है। ऐसा नहीं होता है कि आपको पूरा थोप देगा तो भारी भारी के आपको फेल उसको करवा देना है, ठीक है। हाँ, टॉपर बनने के लिए कुछ भारी प्रश्न होंगे, जो टॉपर होंगे उनके लिए भारी अगर वो बना लेंगे तो टॉपर होंगे, लेकिन पासिंग मार्क्स के लिए ये सब सभी प्रश्न आपके एग्जाम में भी रहेंगे, ठीक है। भारत की राजधानी है, राइट आंसर होगा नई दिल्ली। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। भारत में राज्यों का निर्माण मुख्यतः किसके आधार पर हुआ था? भारत में राज्यों का निर्माण मुख्यतः किसके आधार पर हुआ था? समूह के आधार पर, जाति के आधार पर, भाषा के आधार पर या दल के आधार पर, ठीक है। तो भारत में राज्यों का निर्माण जो हो गया वो भाषाई आधार पर गठित हुआ था। किसके आधार पर? भाषाई आधार पर गठित हुआ था, ठीक है। जिसमें पहला राज्य की भी डिमांड की गई थी और उस राज्य का निर्माण जो है भाषा के आधार पर किया गया था। इसका राइट आंसर होगा भाषा के आधार पर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है? राजस्थान, मेघालय, असम और बिहार, ठीक है। ये आर टेट में, आर टेट में तीन बार पूछा गया है, ठीक है। सीजी टेट में एक बार आया हुआ है और पंजाब टेट में एक बार आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। देखिए प्रश्न आ रहे हैं। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है? इसका राइट आंसर होगा राजस्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर सबसे बड़ा राज्य कौन है तो वह है आपका राजस्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? राजस्थान, गोवा, सिक्किम या असम, कौन सा है? ठीक है, ये सीजी टेट में एक बार आया हुआ प्रश्न है, राजस्थान टेट में ये दो बार आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर इसका गोवा। कौन हो जाएगा? गोवा। क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा जो है सबसे छोटा राज्य है।
जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है? यूपी टेट में तीन बार और सीजी टेट में दो बार और और आपका पंजाब टेट में एक बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है? असम, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या गंगटोक, ठीक है। तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है अभी उत्तर प्रदेश आपको माना जाता है, ठीक है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वो आपका उत्तर प्रदेश माना जाता है। देखिए इसमें ऑप्शन यहाँ सी लग गया है, ये इसको गलत कर लीजिएगा आप लोग पीडीएफ में इसको गलत कर लीजिएगा, ये गलत है। इसका राइट आंसर जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए आगे, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश, सिक्किम, बिहार या झारखंड, ठीक है। तो जनसंख्या की दृष्टि से जो सबसे छोटा राज्य होगा वो आपका हो जाएगा देखिए सिक्किम। कौन हो जाएगा? सिक्किम। और ये प्रश्न आपको यू यूपी में पूछा गया था और यहाँ पर जो है असम टेट में ये पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। इस देश में स्थित है, ये तो झारखंड टेट में एक बार आ गया है, बिहार टेट में पांच बार आया है, यूपी टेट में तीन बार आया है, सीजी टेट में एक बार आया है। देखिए सब टेट में पूछा है। तो माउंट एवरेस्ट को छोड़ के आप मत जाइएगा, दिमाग बिठा लीजिएगा तीनों चीज, शायद हो सके आपके एग्जाम में आ जाए। माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? तो ये नेपाल में है। कहाँ पर है? नेपाल में। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। क्लियर हो गया ना? चलिए आगे देखिए, कंचनजंगा किस देश में स्थित है? तो देखिए हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी वो कौन है? माउंट एवरेस्ट है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट है। तो माउंट एवरेस्ट हिमालय की ऊंची चोटी है, तो कहाँ पड़ता है? नेपाल में। नेपाल में यानी नेपाल में भारत की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है। क्लियर हो गया। लेकिन अब रही बात यहाँ आ रहा है कंचनजंगा किस देश में स्थित है, तो कंचनजंगा भी जो है हिमालय की ऊंची चोटी है, हिमालय की ऊंची चोटी है, ठीक है। लेकिन यह भारत में, भाई यह भारत में, यह भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। भारत में अगर कोई पूछ दे हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तो वहाँ कंचनजंगा आएगा। और ने, ये पूछ दे नेपाल में सबसे ऊंची चोटी तो माउंट एवरेस्ट नहीं याद आएगा, ठीक है। क्लियर। तो सब चीज़ को आपको क्लियर रहना है। तो कंचनजंगा हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है और यह भारत में स्थित है। क्लियर हो गया ना। चलिए अब देखिए, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जानते हैं? अरे भाई अभी तो बताए थे, पुराना चीज कहाँ हो गया है? ए फेंक दो यार, बेकार हो गया, बेकार, पुराना बेकार। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी बेकार में ब, ब से बांगर, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहेंगे। क्लियर हो गया ना। चलिए ठीक है, नया जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जानेंगे? नया का नया नया खाना चाहिए जी, नया खाना चाहिए, नया जो भी सीजनल ये खाना चाहिए। तो नयका जलोढ़ मिट्टी के क्या कहेंगे? खाना चाहिए, मैंने खादर, खा से खादर और खा से खाना, तो नयका जलोढ़ मिट्टी के खादर कहते हैं। अब बताइए ये नयका और पुरनका वाला जो है
एक हज़ार एक बार प्रश्न आ गया। और और शिक्षक पात्रता परीक्षा में तो अभी तक आप कहिएगा तो ये सभी राज्यों में आ गया है, सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में प्रश्न यहाँ से निकल के आ गया है। तो आपके भी एग्जाम में आ सकते हैं, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सभी सारे प्रश्नों को देख लीजिएगा, ठीक है। तीन और जल से या समुद्र से घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहा जाता है? प्रश्न ये देखिए आपका जेटेट में ही आया था, दो हज़ार, दो हज़ार आठ में एक एग्जाम लिया गया था जिसको कैंसिल कर दिया गया था, उसमें ही ये प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तो तीन और जल या समुद्र से घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो प्राय तीन आदमी को नहीं जाना चाहिए, तो तीन वाला प्रायद्वीप में जाता है। किसमें जाता है? द्वीप में जाता है, प्रायद्वीप में। चारों ओर जल या समुद्र से घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहते हैं? चारों ओर जल या समुद्र से घिरे हुए क्षेत्र क्या कहते हैं? समुद्र, प्रायद्वीप, द्वीप या कोई नहीं। ये आपका बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। तो चारों ओर जो घिरा हुआ है उसको हम लोग द्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? द्वीप कहते हैं। और राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, उसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। खारे पानी की सबसे बड़ी झील का नाम बताइए। खारे पानी की सबसे बड़ी झील का, का नाम बताएं। भारत में, भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन है? चिल्का झील, कुराल झील, पीलीभीत झील या कोई नहीं। तो भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील जो है चिल्का झील।
का मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है, एक हज़ार एक बारी प्रश्न आपको देखिएगा तो सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अब तक पूछा गया है, इसलिए इसको तुम कंप्लीट कर लीजिएगा। और जे सी ई आर टी का तो कंप्लीट नोट्स देखना भूलिएगा ही नहीं। अगर आप टेंथ तक देख लेते हैं सिक्स टू टेन, तो यहाँ से आपका एट्टी परसेंट कंप्लीट आ रहा है। और अभी तो जो नोट्स अभी आपको देखिए हम यहाँ पर क्या करवाए हैं, जो क्वेश्चन दो और तीन मई को आए हुए हैं उसका हमने लाइव प्रूफ, प्रूफ भी आपको प्रश्न है और उसके बाद किताब का पेज नंबर भी हम आपको दे करके क्लियर कर दिए हैं, तो आप उसको भी वीडियो देखना मत भूलिएगा, ठीक है। अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? वियतनाम, थाईलैंड, लाओस और कंबोडिया, ठीक है। तो अंकोरवाट का मंदिर जो है यहाँ पर आपका है कंबोडिया में, ठीक है। कहाँ पर है अंकोरवाट का मंदिर? कंबोडिया में है। और इसका निर्माण जो है सूर्यवर्मा द्वितीय ने करवाया है। ये भी प्रश्न पूछा गया था कि अंकोरवाट के मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो इसका निर्माण जो है सूर्यवर्मा द्वितीय ने करवाया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, हिंदी चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन था? हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। तो हिंदी चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन थे? इंग्लैंड थे, फ्रांस थे, डच थे या पुर्तगाली थे, आपको बताना है, ठीक है। तो हिंद चीन पहुंचने वाले देखिए जो प्रथम व्यापारी थे ना वो आपका पुर्तगाली थे। कौन थे आपके? पुर्तगाली लोग सबसे पहले पहुंचे थे। हिंद चीन में बसने वाले बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। हिंद चीन में जो फ्रांसीसी बसे थे उनको क्या कहा जाता था फ्रांसीसी को? कोलोन, फ्रांसीसी शासक वर्ग या जनरल, ठीक है। तो देखिए हिंद चीन में जो बसने आए फ्रांसीसी उनका नाम यहाँ पर चेंज कर दिया गया था और उनको कहा जाता था कोलोन। उनको क्या कहा जाता था? कोलोन कहा जाता था।
नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे? जो नरोत्तम सिहानुक थे, इनका नाम बहुत ही फेमस है, देख लीजिएगा, नहीं तो ऐसा ही नाम मिलेगा तो कहेंगे तो यह तो प्रश्न कहीं था ही नहीं, बहुत दूर से आया है, दूसरे जगह से, ऐसा नहीं है। जितना भी अभी देखिए ती-, दो तीन तारीख को जो परीक्षा हुआ है ना, उसका अगर आप लोग कहिएगा तो हम देखिए यहाँ पर आपके लिए उसका लाइव प्रूफ, उसका वीडियो आपको दिखा देंगे चैप्टर वाइज। और अभी आज से हम देखिए आपके लिए एक चीज़ और शुरू करने जा रहे हैं, आपको बता दे रहे हैं कि जो प्रश्न आए हैं उसी पर आधारित उसी तरह का और प्रश्न आपको उसको दस, दस को पाँच, पाँच दस प्रश्न उसी पर आधारित हम आपको रिहर्सल करवा देने वाले हैं। जिसके बाद क्या होगा कि आपको अभी जो परीक्षा होगा ना उसी टाइप का प्रश्न आएगा, उस चैप्टर से आएगा ही आएगा जो चैप्टर से आया है, तो उसी, उसी को अब हम कंप्लीट करवा देंगे। आपको सिर्फ ज़रूरी है कमेंट करने की कि करवाया जाए या नहीं करवाया जाए। अगर आप चाहते हैं कि अति संभावित प्रश्न आए हुए प्रश्न पर आधारित अति संभावित प्रश्न, तो आपको आज से चालू कर देंगे हम, ठीक है। आप जरूर कमेंट कीजिएगा या नहीं तो फ़ोन जरूर कीजिएगा। मेरा मोबाइल नंबर आपको दिया गया है nine six three one zero five four two two six, ठीक है। तो नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे? तो वियतनाम, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया, ठीक है। कहाँ के शासक थे? कंबोडिया के शासक थे। The history of the loss of Vietnam किसने लिखा? प्रश्न आए हुए हैं। The history of the loss of Vietnam किसने लिखा? फान बोई चाउ, हो ची मिन्ह, कुआंग या रिचू, ठीक है। इसका देखिए ये जो आपका लिखा हुआ था the history of the loss of Vietnam, इसका लेखक था फान बोई चाउ। कौन था? फान बोई चाउ जो है इसके लेखक थे। 6 मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाले समझौते को क्या कहते हैं? 6 मार्च 1946 को फ्रांस और वियतनाम के बीच एक समझौता हुआ था, ठीक है। उस समझौता को क्या कहा जाता है? जेनेवा समझौता, हनोई समझौता, पेरिस समझौता, धर्मनिरपेक्ष समझौता क्या कहा जाता है, ठीक है। तो ये ये जो समझौता का नाम था आपको हनोई समझौता था। क्या था? हनोई समझौता था। उसके आधार पर हुआ। किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया था? कौन सा प्रसिद्ध दार्शनिक ऐसे थे जो एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया था? अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी किसने करार दिया? रसेल ने, हो ची मिन्ह ने, नरोत्तम सिहानुक ने या रूसो ने? किसने यहाँ पर दोषी करार दिया था? ठीक है, इसका राइट आंसर होगा रसेल। रसेल ऐसे वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे जिन्होंने अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया था। हिंदी चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय में अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे? हिंदी चीनी क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? जब हिंदी चीन क्षेत्र समाप्त हो रहा था उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? प्रश्न आए हुए हैं। वाशिंगटन, निक्सन, जॉर्ज बुश या कोई नहीं, ठीक है। तो हिंदी चीन क्षेत्र में जिस समय युद्ध की समाप्ति हो रही थी उस अमेरिका के राष्ट्रपति जो थे वो आपके निक्सन थे। कौन थे? निक्सन या निक्स भी कहा जाता है। हुआ हुआ क्या था? हुआ हुआ क्या था? यही प्रश्न आया था और लोग नहीं बना पाए, ठीक है। हुआ हुआ क्या था? क्रांतिकारी, साम्राज्यवादी, धार्मिक, क्रांतिकारी, धार्मिक। देखिए हुआ हुआ जो था एक संस्था था और वह एक क्रांतिकारी धार्मिक संस्था थी। यहाँ पर बुद्धिस्ट लोगों की एक क्रांतिकारी धार्मिक आंदोलन था। बारहवीं शताब्दी में सूर्यवर्मा द्वितीय ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था? याद रखिएगा सूर्यवर्मा द्वितीय छप रहा है आपके एग्जाम में, ठीक है। बारहवीं शताब्दी में सूर्यवर्मा द्वितीय ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था? खजुराहो का मंदिर, अंकोरवाट का मंदिर, सूर्य मंदिर या कोई नहीं, ठीक है। तो अभी इसके पहले भी ये प्रश्न आया था, लेकिन वो था कि अंकोरवाट का मंदिर का निर्माण किसने कराया या अंकोरवाट का मंदिर कहाँ है, तो ये अंकोरवाट को याद रख लीजिएगा। तो बारहवीं शताब्दी में सूर्यवर्मा द्वितीय ने किस मंदिर का निर्माण करवाया? तो अंकोरवाट का मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। अंकोरवाट का मंदिर का निर्माण करवाया, राइट आंसर बी होगा। कौन सा समझौता ने पूरे वियतनाम को दो भागों में बांट दिया था? कौन सा ऐसा समझौता हुआ जिसके बाद वियतनाम जो है दो भागों में बट गया? ताशकंद समझौता, वियतनाम समझौता, जेनेवा समझौता या पंचशील समझौता, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा जेनेवा समझौता। जेनेवा समझौता के बाद जो है वियतनाम दो भागों में बट गया था।